सभी जनन को राम राम जी, मैं हूं megha Mishra एवं आपका स्वागत है मेरे YouTube channel cbse updates में, जहां मैं आपके लिए लेकर आती हूं cbse की सारी जानकारी सबसे तेज़ और सबसे पहले, चाहे हो कोई भी teacher training, अन्यथा कोई भी स्कूल वैकेंसी या फिर हो कोई भी नेशनल या इंटरनेशनल कंपटीशन, मेरे चैनल पर आपको मिलती है सबसे पहले अपडेट। तो चलिए इसी श्रृंखला में आज हम आगे बढ़ते हैं हमारी आज की अपडेट के ऊपर। तो आज की जो हमारी अपडेट है वो क्या कहती है कि cbse ने वंस अगेन एक सर्कुलर आज ही जारी किया है, जैसा कि आप डेट भी देख सकते हैं, ये 1 मार्च को ही इसको जो है, अ, जारी किया गया है और इसका जो सब्जेक्ट है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, one day teachers training programme या फिर कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम। यहाँ पर मेनली यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि ये एक कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम के अंडर जो है ये ट्रेनिंग पूरी आएगी आपकी। तो, अ, आपको क्या करना होगा, कैसे करना होगा, कैसे आपको रजिस्टर करना है, क्या टाइमिंग्स रहेंगी, क्या वेन्यू होगा, ये हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहले तो ये जान लिया है हमने कि कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम के अंतर्गत भी ये आती है आपकी। और teachers teaching food nutrition and dietetics, तो जो teachers अपने स्कूल में as a skill subject food nutrition इन सब चीज़ों को पढ़ा रहे हैं, जिसका सब्जेक्ट कोड जो है यहाँ पर लिखा हुआ है 834 है, तो वो सभी teachers इस ट्रेनिंग को आराम से ले सकते हैं। ये उनके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। एंड अनदर थिंग is, ये जो आपकी ट्रेनिंग है ये बन जाती है आपकी ऑफलाइन ट्रेनिंग। इसका वेन्यू क्या है वो भी हम एक बार देख लेते हैं। तो department of skill education cbse is going to organise one day training या फिर कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम भी आप इसको नाम दे सकते हैं for the skill subject, for the teachers who are teaching skill subject, uh, food and nutrition. और सब्जेक्ट कोड जो है आपका वो भी आपने देख लिया 834। तो चलिए अब देख लेते हैं कि डेट कब ये होने वाली है। तो आप डेट यहाँ पर देख सकते हैं, दैट इज 15 मार्च 2024 फ्राइडे को ये जो है आपकी ये ट्रेनिंग होने वाली है। और इसका वेन्यू अगर आप देखें तो वेन्यू है Arya Mahila Nagarmal Murarka model school besides Hathwa market Ramakant Nagar Arya Mahila compound Varanasi Uttar Pradesh. तो मतलब ऑल इन ऑल ये जो ट्रेनिंग है आपकी बनारस में होने वाली है, वाराणसी में होने वाली है। और आपने, अ, ये जो स्कूल का नेम यहाँ पर लिखा हुआ है विद एड्रेस, ये भी आपने देख लिया होगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको दोबारा इसमें कोई प्रॉब्लम ना आए, आपको दोबारा मेरा वीडियो ना देखना पड़े, उसके लिए आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए अब चलते हैं टाइमिंग्स की ओर। जो टाइमिंग्स है वो होने वाली हैं 10 बजे, क्योंकि ये एक वन डे प्रोग्राम है तो भाई जाहिर सी बात है कि जो स्कूल टाइमिंग है पूरा वो आपका लिया जाएगा। 10 बजे से लेकर 5:30 बजे तक आपका जो है ये पूरी ट्रेनिंग चलेगी। और आपका जो रिपोर्टिंग टाइम बन जाता है यहाँ पर पहुँचने का वो हो जाता है आपका nine thirty A M. Nine thirty तक आपको यहाँ पर पहुँच जाना है। अब जैसा कि मैं हमेशा आपको बताती रही हूँ कि किसी भी ट्रेनिंग को आप डायरेक्ट ज्वाइन करेंगे तो आपको कोई भी उसका लाभ नहीं मिलेगा। फर्स्ट एंड ऑल आपको क्या करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन की लिंक आपको यहाँ पर दिख रही है। रजिस्ट्रेशन की लिंक मैं हमेशा करती हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में पोस्ट, तो वहाँ से जाकर आप इसे ले सकते हैं।
कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स, इससे पहले कि हम रजिस्ट्रेशन फॉर्म की ओर बढ़े कि आपको उसे भरना कैसे है, कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स भी दिए गए हैं cbse के द्वारा, वो मैं आपको एक बार पढ़ के बता देती हूँ। This training programme will be conducted in offline mode, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। Only for those teachers who teach only food and nutrition in their schools, है ना। तो जो, जो, अ, teachers जो है वो Food and Nutrition के बारे में एज ए skill subject पढ़ा रहे हैं, उनके लिए ये ट्रेनिंग है। And training respective school shall register themselves for this training, ठीक है। तो आपका जो स्कूल है वो भी रजिस्टर कर सकता है अपने teachers को। It is mandatory for teachers of CBSE affiliated school who are teaching for food and nutrition. Again ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपने यहाँ पर नोट शायद की हो शायद ना भी की हो, मैंडेटरी मतलब अगर आपके स्कूल में, अगर किसी भी CBSE एफिलिएटेड स्कूल में कोई आपने टीचर रखा हुआ है जो कि Food and Nutrition को लेकर ट्रेनिंग देता है बच्चों को, अ, skill subject में, तो उनके लिए ये Compulsory Training है। मैं एक बार फिर रिपीट कर देती हूँ, this is a compulsory training for the teachers teaching skill subject food and nutrition, ठीक है। तो जितने भी स्कूल्स हैं उनको चाहिए कि वो रजिस्टर करें अपने teachers को, सो that जो teachers हैं वो इस ट्रेनिंग का पार्ट बन सके। अगेन ये एक बिल्कुल फ्री, अ, ट्रेनिंग है और फ्री प्रोग्राम है। Please confirm your participation before 12 March. 12 March आपकी बन जाती है इसकी लास्ट डेट टू रजिस्टर, आपकी जो लास्ट डेट बन जाती है वो बन जाती है आपकी रजिस्टर करने की 12 मार्च। तो चलिए हमने सर्कुलर पूरा पढ़ लिया, अब चलते हैं हम सीधे रजिस्ट्रेशन फॉर्म की ओर, जो कि कर रहा है आपका बहुत देर से इंतजार। तो चलिए कुछ इस तरीके से मैंने खोला, पर ओके सॉरी, मैंने अपने मोबाइल को, अ, फ्लाइंग मोड पर डाल दिया था क्योंकि जिससे कोई कॉल ना आए बीच में और मैं डिस्टर्ब ना हो वीडियो बनाते समय। पर कोई ना जी, हम एक बार फिर से चल के जो है ट्राई कर लेते हैं, क्योंकि एज मैंने ओपन कर दिया है अपने मोबाइल डेटा को भी इस बार, ठीक है। So let us try to get inside the website. यहाँ पर मेरे सामने एक फॉर्म खुलकर बिल्कुल सक्सेसफुली जो है वो आ चुका है और फॉर्म में आप देख सकते हैं फिफ्टींथ मार्च का टाइम भी डला हुआ है और, अ, टेन टू फाइव थर्टी इसका जो टाइम है वो भी दिया है आपको, रिपोर्टिंग टाइम यहाँ पर दिया है, मोड ऑफलाइन रहेगी। वेन्यू एक बार फिर से आप यहाँ से जो है, अ, चाहें तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। School interested to offer hospitality based courses, जो, अ, जो स्कूल्स ऐसे कोर्सेज को प्रोवाइड करने में इंटरेस्टेड हैं जो कि हॉस्पिटैलिटी बेस्ड हैं, may also attend this programme, वो भी जो है अब इस प्रोग्राम को अटेंड कर सकते हैं। चलिए अब देख लेते हैं कि, अ, कैसे आपको इसमें लॉगिन करना है। तो देखिए ईमेल सबसे पहले आपको डालना होगा, then full name of participant. See I suggest कि फुल नेम जब भी आप डालें तो ब्लॉक लेटर्स में डालें, सो that जो भी आपका, अ, जो डेटा है वो बिल्कुल क्लियर पहुंचे, है ना। नेम ऑफ द स्कूल, आप जिस भी स्कूल में पढ़ा रहे हैं उसका नेम आपको यहाँ डालना है। नेम ऑफ द प्रिंसिपल आपको यहाँ पर डालना है। Then we are moving towards the address of the school, जो आपका खुद का स्कूल है जिसमें आप राइट नाउ आप काम कर रहे हैं, आप वर्क कर रहे हैं, उस स्कूल का आपको एड्रेस यहाँ पर डालना है।
Then we'll move to the school code and affiliation number. Okay, once again, जैसा कि मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ कि स्कूल कोड और एफिलिएशन नंबर आपको नहीं पता है तो आप अपने हेड क्लर्क से बात करें, हेड क्लर्क आपको इसमें मदद कर देंगे ये चीज़ें देने में। Number of the, uh, mobile number of the participant, आप खुद का इसमें नंबर डालिए। ईमेल एड्रेस आप अपना स्वयं का डालिए। स्कूल सिटी जिसमें आपका खुद का स्कूल है, जिसमें आप वर्क कर रहे हैं, जहां आप जा रहे हैं वो इसमें नहीं डालना है। जहां पर आप करंटली वर्किंग है उस स्कूल का आपको स्कूल सिटी डालना है, स्कूल स्टेट डालना है। And then you have to confirm, I hereby confirm my participation. आपको कंफर्म कर देना है कि yes I will take part in this program. तो जैसे आप येस करेंगे, आपको एक और चीज़ में यहाँ पर जवाब देना है, have you previously taught और are currently teaching a hospitality based course. अगर आप अपने स्कूल में हॉस्पिटैलिटी बेस्ड कोर्स को भी पढ़ा रहे हैं तो आप यहाँ पर येस कर दीजिए। और अगर आपने पिछले कुछ वर्षों में हॉस्पिटैलिटी बेस्ड कोर्सेज में से कुछ भी पढ़ाया है तो भी आप यहाँ पर येस कर दीजिए, अदरवाइज आप नो कर सकते हैं। तो चलिए इस तरीके से आप जो है पूरे फॉर्म को भरिए, नेक्स्ट करिए, कुछ और डिटेल्स आपसे पूछी जाएंगी, उसको आप पूरा कंप्लीट कीजिए। एंड then after आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो इस तरीके से पूर्ण हो जाता है और ये इंश्योर भी हो जाता है कि आपने इस पूरे जो प्रोग्राम है इसमें आप पार्टिसिपेट करेंगे और वहाँ तक आपका नाम भी पहुँच जाएगा। CBSE will ensure कि this candidate will be attending the program. तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा teachers के साथ शेयर कीजिए, सो that वो भी जो है, अ, cbse की अपडेट्स जितने भी होते हैं, नोटिफिकेशंस होते हैं, उन पर सबसे पहले उनको पता चल सके जैसे ही जो नोटिफिकेशन आता है वो। मैं चलती हूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट करिए ढेर सारा अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है। और अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि मैं वन ऑन वन आपके डाउट को सॉल्व करूं, तो मेरा एक Telegram group भी चलता है जिसकी लिंक आपको मिलेगी अगेन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और साथ में एक Watsapp group भी चलता है जिसको हम लोग टाइमली, अ, जो है सुबह ऑन करते हैं, रात को बंद करते हैं और उसमें पोस्ट करते हैं क्वेरीज। बहुत सारे teachers हैं आप ही लोग जैसे और स्टूडेंट्स भी हैं जो जुड़े हुए हैं मुझसे और वो अपनी अपनी क्वेरीज डालते हैं और मैं उनका समाधान करने का पूरा पूरा प्रयास करती हूँ। तो ये दो लिंक्स भी आपको मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में। मैं चलती हूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। राधे राधे जी।